नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव Edusat लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, आप सभी को बताना चाहेंगे हमारी विशेष श्रृंखला Hindi भाषा और Hindi काव्य के तहत हमने आप सभी के लिए कई लेक्चर्स आयोजित किए। अपने पिछले दो सेशंस में हमने मीरा पर विशेष रूप से चर्चा की। आज भी हम मीरा पर ही चर्चा करेंगे और हमारा आज का विषय है Meera ke Kavya mein Vidroh ka Swar। और इस सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं Dr. Vineeta Kumari. Doctor Vineeta Kumari Swami Shraddhanand college के Hindi विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। ये कई वर्षों से पढ़ा रही हैं और इनकी हमेशा यही कोशिश रहती है कि छात्र छात्राओं के बीच पठन पाठन की सामग्री को आसान बना दिया जाए। तो हम तहे दिल से एक बार फिर स्वागत करना चाहते हैं Dr. Vineeta Kumari का। डॉक्टर विनीता, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद गीतिका जी। नमस्कार मित्रों, जैसा कि अभी गीतिका जी ने बताया है कि हमारे पहले दो व्याख्यान भी मीरा पर हो चुके हैं और आज ये तीसरा व्याख्यान है। हम मीरा के साहित्यिक परिचय जब हम लोगों ने किया, मीरा के व्यक्तित्व को जाना, हमने देखा कि मीरा कृष्ण भक्त हैं। आज जन्म में मीरा जो है कृष्ण की भक्ति में लीन रहती थी। कृष्ण के संयोग के, उनके विरह के पद गाते हैं, गाती थी और मंदिर में घुंघरू पैरों में बांधकर नृत्य आदि किया करती थी। <clears throat> साधुओं की संगति में बैठती थी, शास्त्र चर्चाएँ करती थी और दिन रात अपने आप को प्रभु भक्ति में लीन रखती थी। परंतु मीरा के व्यक्तित्व का एक अन्य पक्ष भी है जो उनके जीवन के अनुभवों से जुड़ा हुआ है। जीवन में उन्होंने जिन संघर्षों को सहन किया, जीवन की जिन परिस्थितियों से वे गुजरी, उसका प्रभाव उनके साहित्य पर, उनके पदों पर दिखाई देता है। तो अपने जीवन में जिन यातनाओं को, जिन कष्टों को उन्हें सहन करना पड़ा, और परंतु वे उन कष्टों से घबराई नहीं, उन कष्टों के से उन्होंने हार नहीं मानी, अपितु जो समाज में रूढ़ियाँ प्रचलित हो गई थी, जो समाज में अंधविश्वास फैल गए थे, चाहे वो धर्म को लेकर के थे, चाहे वो साहित्य से संबंधित थे या समाज की रूढ़ियों से संबंधित थे, तो उनके प्रति एक Vidroh का भाव, एक विरोध का भाव मीरा प्रकट करती हैं।
मित्रों, हम कल्पना भी नहीं कर सकते आज से 500 साल पहले समाज, मध्ययुगीन समाज में स्त्रियों की क्या स्थिति रही होगी। हम पुस्तकों के माध्यम से जानते हैं, इतिहास से जानने का प्रयास करते हैं कि उस समय जब सामंती व्यवस्था थी तो उस सामंतीय व्यवस्था में नारी कितनी परवश थी। नारी की कोई अपनी अस्मिता, उसकी अपनी कोई पहचान, उसका अपना कोई अस्तित्व नहीं था। और ऐसे समय में सामान्य स्त्री ना होकर के मीरा जो राजघरानों से संबंध रखती थी, उन्हें किन-किन विरोधों का सामना करना पड़ा होगा और उन विरोधों का सामना करते हुए वो कैसे अपनी एक पहचान बना पाई, कैसे वे आगे बढ़ पाई, कैसे वो अपनी बात समाज तक पहुंचा पाई, ये उनके काव्य में मूल स्वर मिलता है। और यहाँ जो रूढ़ियाँ थी, जो परंपराएं थी, जो मनुष्य की, विशेष रूप से स्त्री की प्रगति में बाधक थी, उनके प्रति मीरा Vidroh ka Swar उठाती हैं। उनके प्रति मीरा एक प्रतिकार की आवाज़ उठाती है, एक प्रत्युत्तर देती हैं। तो आज मित्रों, हम उनके साहित्य के माध्यम से, उनके काव्य के माध्यम से ये जानने का प्रयास करेंगे कि उनकी रचनाओं में हमें Vidroh ka Swar किस रूप में और कैसे-कैसे दिखाई देता है। सबसे पहले हम देखते हैं सामंतीय व्यवस्था के प्रति विद्रोह। जो उस समय समाज था, सामंतीय व्यवस्था थी, उसमें नारी की जो असहाय दशा हो चुकी थी, नारी किस तरह से परवश हो गई थी, वो हमें इनके साहित्य में देखने को मिलता है। मीरा का जन्म एक सामंती परिवार में हुआ था। वे राजकुमारी थी, वे कुलवधू बनी तो सामंतीय परिवार की बनी और कुछ ही समय, विवाह के कुछ ही समय बाद उन्हें वैधव्य जीवन व्यतीत करना पड़ा और उस वैधव्य जीवन ने उन्हें असहाय बना दिया था। सामंतीय समाज में हम देखते हैं मित्रों कि नारी के पांव परतंत्रता की बेड़ियों में पूरी तरह से जकड़े हुए थे। और ये तो हमारी परंपरा में देखने को आता है कि समाज में, पुराणों में, स्मृतियों में विशेष रूप से ये कह दिया जाता था कि नारी स्त्री कन्या जो है वो बाल्यकाल में अपने पिता के संरक्षण में रहती है, युवा काल में अपने पति के संरक्षण में रहती है और वृद्धावस्था में अपने संतान के, अपने पुत्र के संरक्षण में रहती है। तो इस तरह से वह सदैव परवश रही।
बचपन में अपने पिता के, फिर अपने पति के और फिर अपनी संतान के। तो उसके अपनी जो एक पहचान थी, उसका अपना जो एक स्वत्व है, जो अस्तित्व है, वे कहीं दबता चला जाता है, उसकी अपनी कोई सत्ता नहीं होती। एक और नारी की यह शास्त्र सम्मत निरीहता, उसकी परवशता, और दूसरी ओर राजस्थान के राजपूतों का युद्धों में तल्लीन रहना, क्योंकि मीरा का जन्म मेड़ता में हुआ है और राजपूत घराने में हुआ है, और विवाह भी हुआ है तो चित्तौड़ में सिसोदिया वंश में हुआ है। और मध्य युग में राजपूत अपनी आन बान शान के लिए, अपनी इज्जत बनाए रखने के लिए, अपनी सत्ता के विस्तार के लिए, अपने पराक्रम का प्रदर्शन करने के लिए विभिन्न कारणों से अक्सर युद्धों में तल्लीन रहते थे। और शास्त्र जिसके परिणाम स्वरूप कभी किसी का राज्य छिन जाता था, कभी कोई राज्य पराजित हो जाता था तो दूसरा राज्य अपनी सीमा का विस्तार कर लेता था। जैसे मीरा के जो पितामह राव दूदा जी थे, उनसे मेड़ता छीन लिया गया। ऐसे ही आज मेड़ता छीन लिया गया तो कल राणा रतन सिंह से चित्तौड़ का शासन छीन लिया गया। तो इस तरह से बड़ी शासन व्यवस्था में अव्यवस्था बनी हुई थी। राजपूत राजा युद्धों में ही तल्लीन रहते थे और इस हालत में स्त्रियों की अवस्था बहुत ही दयनीय थी, उनकी स्थिति बड़ी शोचनीय थी। कहा जाता है कि संवत अठारह सौ अठारह सौ तिरानवे के लगभग जब चित्तौड़ का युद्ध हुआ तो उस युद्ध में तेरह हजार स्त्रियों को जौहर करना पड़ा था, सती होना पड़ा था। अब इतनी स्त्रियों का जब सामूहिक जौहर हुआ तो आप सोच सकते हैं कि स्त्रियों का क्या स्थिति हो गई। और नारी जो है पूर्णतया पुरुष पर निर्भर थी। अब पुरुषों के सामने भी उनकी सुरक्षा के लिए और कोई उपाय नहीं था। अगर पुरुष युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो गए हैं, सैनिक वीर गति को प्राप्त हो गया है, तो उसकी जो विधवा है वे सती होने के अलावा उसके पास अन्य कोई विकल्प नहीं था। तो मीरा का भी, यद्यपि उनके पति की मृत्यु युद्ध में नहीं हुई थी, परंतु युवावस्था में ही मीरा विधवा हो जाती हैं। और विधवा होने की स्थिति में मीरा ने भले ही लौकिक संसार में अपने लौकिक पति से वियोग प्राप्त किया, परंतु वो जो बाल्यकाल के भक्ति के संस्कार उनके अंदर थे, जिसके कारण उन्होंने बाल्यकाल से ही अलौकिक पति के रूप में कृष्ण को वर्ण कर लिया था, कृष्ण को अपना पति स्वीकार कर लिया था, तो वह जब कृष्ण को अपना पति मान लेती हैं तो अपने प्रेम को प्राप्त करने के लिए मीरा ने सिसोदिया वंश के रूठने की भी परवाह नहीं की। मीरा का पद आता है जिसमें वो स्पष्ट कहती हैं, सिसोदियो रूठ्यो तो मारो काई कर लेसी, कि सिसोदिया वंश अगर रूठ जाता है मुझसे तो वो मेरा क्या कर लेगा। मैं तो गो गुण गोविंद रा गास्या हो माए, कि मैं तो गोविंद के ही गुणों का गान करूंगी। हे माई, हे माँ, मैं तो गोविंद के गुणों को ही गाती हूँ, भले ही उसके लिए सिसोदिया वंश मुझसे रूठ जाता है, मुझसे नाराज हो जाता है तो हो जाए। यहाँ देखिए मीरा का Vidroh ka Swar उभर कर आ रहा है कि उसे भक्ति के मार्ग में किसी भी बाधा को वे स्वीकार नहीं करती हैं, कोई बाधा उन्हें स्वीकार्य नहीं है, चाहे वो ससुराल की इज्जत का प्रश्न हो। सिसोदिया वंश, उसका जो ससुराल का वंश है वो अगर रूठता है, वह अगर नाराज़ होता है तो मीरा को उसके नाराज़ होने की भी चिंता नहीं है। राणो जी रूठ्या वारो देश रखासी, हरि रूठ्या कुमलासा हो माए, कि राणा जी रूठ जाते हैं तो मुझे परवाह नहीं है, पर हरि नहीं रूठने चाहिए, प्रभु मुझसे ना रूठे। लोक लाजरी काण न मानू, कि मैं लोक लाज की परवाह नहीं करती, लोक लाज को नहीं मानती। निर्भय निशान घुरास्या हो माए, निर्भय होकर, निडर होकर भक्ति के निशान को, भक्ति की जो पहचान है उसको आगे बढ़ाऊंगी, उसको घुरास्या, उसको आगे बढ़ाऊंगी। तो इस तरह से मीरा जो है उस सामंतीय व्यवस्था में जो एक राजसत्ता का आन बान शान वाला जो एक रूप था उसका Vidroh करती हुई नजर आती है, क्योंकि मीरा कुल वधु है और युवावस्था में ही वैधव्य को प्राप्त हो गई हैं और विधवा होने के बाद वह मंदिर में जा कर के साधु संतों के पास बैठ कर के शास्त्र चर्चा करती हैं, भजन गाती हैं, नृत्य करती हैं भावावेश में आकर। तो वह मीरा की का ये व्यवहार, मीरा का यह आचरण राजपूती सत्ता को स्वीकार्य नहीं है और वह उस मीरा को इस मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए रोकने का प्रयास करते हैं। इसके लिए वे अनेक प्रकार की यातनाएं देते हैं, पर मीरा इन यातनाओं के सामने, इन अत्याचारों के सामने घुटने नहीं टेकती और वह क्या कहती है, माई का कर लेसी, कि मेरा वे क्या कर लेंगे। तो एक प्रतिकार, एक Vidroh ka Swar मीरा का उभर कर आता है।
हम कल्पना भी नहीं कर सकते, आज से 500 साल पहले एक स्त्री, वह स्त्रियाँ जो हमेशा पर्दे में रहती थी, जो सूर्य अपश्या, सूर्य की किरणें भी जिनका स्पर्श नहीं कर पाती थी, और वह स्त्री सारी मर्यादाओं को, सारी रूढ़ियों को, सारी अंध परंपराओं को तोड़ करके अपनी स्वत्व की, अपनी अस्मिता की पहचान के लिए लड़ती है, समाज का सामना करती है और समाज के में उस व्यवस्था के प्रति, उस व्यवस्था के दोषों के प्रति अपने Vidroh ka Swar जागृत करती है। तो इस तरह से सामंतीय व्यवस्था के प्रति Vidroh करते हुए वे नारी के अस्तित्व को लेकर के, जीवन की मान्यताओं को लेकर, भक्ति भावना को लेकर के आगे बढ़ती हैं और इन सब के संदर्भ में जो भी कष्ट, जो भी बाधाएँ आती हैं, उनको पार करती है। इसी तरह से ये नहीं कि केवल राजसत्ता की ओर से मीरा का Vidroh किया गया, मीरा का विरोध किया गया हो या मीरा को भक्ति पथ पर आगे बढ़ने में बाधा पहुंचाई गई हो, भक्ति पथ पर पुरुष सत्ता के प्रति भी मीरा का Vidroh भाव दिखाई देता है। एक और राजसत्ता के प्रति Vidroh है और दूसरी ओर पुरुष सत्ता के प्रति। पूरा मध्यकालीन युग पुरुष प्रधान युग है, पुरुष सत्ता प्रधान है और उस पुरुष सत्ता के प्रति मीरा Vidroh प्रकट करती हैं। अब ये जो पुरुष सत्ता है, पुरुष के जो प्रधानता है, ये केवल इस व्यापक समाज में ही नहीं थी, वह भक्ति समाज में भी थी। जो भक्त कवि हुए, उन भक्त कवियों में भी अधिकांशतः आप देखते हैं पुरुष रहे और वह पुरुष समाज जो भक्ति क्षेत्र में आगे बढ़ा हुआ था, वह समाज भी, वह पुरुष समाज भी एक स्त्री को भक्त के रूप में सहज स्वीकृति नहीं देता है, उसको भी सहज स्वीकृति नहीं मिलती है। मीरा का काव्य भक्त कवियों की स्त्री संबंधी मान्यताओं का प्रतिकार भी है और उनका प्रति उत्तर भी है। उनकी जो स्त्री को लेकर के मान्यताएँ थी, हम देखते हैं तुलसीदास को पढ़ते हैं या कबीर को पढ़ते हैं, वो नारी निंदा करते हैं, नारी को अध्यात्म के मार्ग में बाधक के रूप में देखते हैं। परंतु मीरा जो है वह इस अवधारणा को का प्रतिकार करती हैं, इसके रोकती हैं और प्रत्युत्तर भी देती हैं। जैसे मित्रों, आप जानते ही हैं कि जब मीरा वृंदावन जाती हैं, और उन दिनों जीव गोस्वामी का वृंदावन में बहुत नाम था, बड़ी उनके ज्ञान की चर्चा थी, और मीरा जब उनसे मिलने के लिए, उनसे भेंट करने के लिए जाती हैं तो द्वार पर जाती हैं और उनके शिष्य को कहती हैं कि मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। तो उनका शिष्य अंदर जाकर के जीव गोस्वामी जी से कहता है कि कोई स्त्री आपसे मिलने आई है। तो जीव गोस्वामी कह देते हैं कि मैं किसी स्त्री से नहीं मिलता। और यहाँ मीरा को जब ये सुन, सुनती है मीरा, तो वह उत्तर देती है कि मैं तो समझती थी ब्रज में एक ही पुरुष है, पर ब्रज में कोई और पुरुष भी है। अब ये अहंकार भाव, इस अहम भाव को मीरा तोड़ती है। और जीव गोस्वामी जैसे ये सुनते हैं और वे भागे हुए चले आते हैं और मीरा से भेंट करते हैं, और तब उन्हें अपनी गलती का एहसास होता है। तो इस तरह से मीरा जो है वो भक्ति के क्षेत्र में, इस भक्ति के पथ पर भी जो स्त्री के प्रति एक तिरस्कार का, एक उपेक्षा का भाव देखती हैं, तो उसका भी प्रतिकार करती हैं, उसका भी प्रत्युत्तर देती हैं। जैसे चौरासी वैष्णवन की वार्ता है मध्यकाल में, जो वल्लभाचार्य के भक्तों के ऊपर, उनके शिक्षक शिष्यों के ऊपर बनाई गई है, तो उस चौरासी वैष्णवन की वार्ता में सूरदास, नंददास, कुम्मनदास आदि सभी भक्तों की महिमा का गुणगान किया गया है, परंतु वहाँ मीरा के लिए बुरा भला कहा गया, वहाँ मीरा की भर्त्सना की गई है, उसको गाली तक दे दी गई है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मीरा को पुरुष सत्ता से अनेक स्तरों पर Vidroh करना पड़ा। यही कारण था कि मीरा किसी भी संप्रदाय से नहीं जुड़ी। वह न वल्लभाचार्य के संप्रदाय से जुड़ी, न निम्बार्क के संप्रदाय से जुड़ी, न किसी हितहरि वंश के संप्रदाय से जुड़ी, वो किसी संप्रदाय से नहीं जुड़ती हैं। और जो उन्हें उचित जान पड़ता है, जो उन्हें सही जान पड़ता है, जो भक्ति के पथ पर साधक है, जो भग अध्यात्म के मार्ग पर आगे ले जाने वाला है, उनका तो स्वीकृति देती है। और जो जो उस मार्ग में बाधक तत्व हैं, उनके प्रति वह Vidroh का स्वर उठाती है, उनका वे प्रतिकार करती है, उनके प्रति प्रत्युत्तर भी देती है। इस तरह से मीरा उस युग में जहाँ मध्यकाल में स्त्री के लिए भक्ति सहज सुलभ नहीं थी, वहाँ इस मार्ग पर चलते हुए भक्ति की पराकाष्ठा तक पहुँचती है, उसकी चरम सीमा तक पहुँचती है और आगे चल करके वही पुरुष समाज मीरा की भक्ति को, मीरा की शक्ति को पहचानता है और उनके आगे नतमस्तक हो जाता है। तो इस तरह से मीरा ने अपने समाज में राजसत्ता के प्रति Vidroh किया, पुरुष सत्ता के प्रति Vidroh का भाव रखा। इसी तरह से मीरा ने जो समाज का एक नकारात्मक रौद्र रूप था, एक नकारात्मक पक्ष था, उसके प्रति भी Vidroh का स्वर रखा। और ये नकारात्मक रूप केवल पुरुष वर्ग की ओर से, पुरुष पक्ष की ओर से हुआ हो, ऐसा नहीं है। इसमें स्त्री पक्ष भी, स्त्री सत्ता भी उतनी ही जिम्मेदार थी। और मीरा को परिवार से, समाज से, व्यवस्था से, राज्य व्यवस्था से अनेक स्तरों पर विरोध का सामना करना पड़ा और उन विरोधों का सामना करते हुए मीरा उनका प्रत्युत्तर देते हुए आगे अध्यात्म के पथ पर आगे बढ़ती हैं। वे स्पष्ट कहती हैं, लोग कुटुंबी बरजी बरजई बतिया कहत बनाए। कि लोग, सारा लोग, सारा संसार, कुटुंबी, परिवार के, अपने परिवार के लोग इस मार्ग पर चलने के लिए बरजी बार बार रोकते हैं, बार बार रोक, बाधक बनते हैं। बतिया कहत बनाई, अनेक प्रकार की बातें बनाते हैं, कई तरह से मेरी निंदा करते हैं। कोई कहता है कि मीरा बिगड़ गई है, कोई कहता है मीरा ने कुल का नाश कर दिया है, मीरा ने लोक लाज गंवा दी है, मीरा बावरी हो गई है। परंतु मीरा इन सब की कोई परवाह नहीं। लोग कहिया मीरा भई बावरी, सासु कहिया कुल नासीरी। कि अपने ही परिवार की अपनी ही सास जो है उसको क्या कहती है, कुल नासी कह के संबोधित करती है। सास लड़े मेरी ननद खिजावे, राणा रैया रिसाए। सास भी झगड़ा करती है, ननद भी नाराज होती है, वो भी क्रोधी होती है, राणा भी उसके ऊपर क्रोधी क्रोध करते हैं और अनेक तरह से यातनाएं देते हुए पहरो भी राख्यो, मीरा घर से बाहर ना जा सके उसके ऊपर पहरा बिठा दिया जाता है। पहरो भी राख्यो चौकी बिठा रियो, ताला दियो जड़ाए, तालों में बंद कर दिया जाता है। मतलब कि किस तरह से उसको बेड़ियों में बांधा गया, पर मीरा इन सबसे रुकी नहीं।
और मीरा उसके बदले में मीरा उसका दृढ़ प्रत्युत्तर देती है। और मीरा क्या जवाब देती है? बरजी मैं काहू की ना ही रहूँ, कि मैं किसी के रोकने से, किसी के बाधक बनने से, किसी के प्रतिकार करने से मैं रुकने वाली नहीं हूँ। कि मैंने जो संकल्प ले लिया, मैं जिस मार्ग पर प्रभु से मिलने के मार्ग पर आगे बढ़ी हूँ, इस मार्ग पर बरजी मैं काहू की नहीं रहूँ, किसी के भी रोकने पर नहीं रहूँगी। छाड़ी दई कुल की कानी का करी है कोई, छाड़ी दई कुल की कानी, कुल की मर्यादा की चिंता मैंने छोड़ दी। अगर कुल की मर-, लोग क्या, हम देखते हैं कि अधिकांशतः हम कोई भी अच्छा काम करने से, आगे बढ़ने से रुक जाते हैं, हम ये कहते हैं लोग क्या कहेंगे। तो लोगों की चिंता करते हुए हम कई बार जो हमारे मन में है, जो हम करना चाहते हैं, उसको नहीं कर पाते और उसका नुकसान, उसकी हानि हमें ही उठानी पड़ती है। तो मीरा इस लोग क्या कहेंगे इसकी परवाह ना करते हुए का करी है कोई, कोई क्या कर लेगा। तो लोक लाज कुल काण जगत की, दई बहाय जस पानी। लोक लाज को और कुल की मर्यादा को, कुल की इज्जत को, इन सब को जो बंधन थे इनको पानी की तरह बहा दिया, दई बहाए जस पानी। तो उनकी परवाह ना करते हुए, उनकी चिंता ना करते हुए मीरा आगे बढ़ती है अध्यात्म के पथ पर। तो इस तरह से मीरा ने केवल सामंतीय व्यवस्था का, केवल राजसत्ता का ही विरोध सहन नहीं किया, केवल पुरुष समाज का विरोध सहन नहीं किया, अपने कुटुंब का, अपनी ननद का, अपनी सास का, अपने पक्ष की स्त्री जाति का भी विरोध सहन करना पड़ा। परंतु मीरा कहीं भी इस विरोध पे रुकती नहीं है, वे उसके भक्ति के पथ पर बाधक नहीं बन पाते। इन बाधाओं को वो पार करती चली जाती है और इन यातनाओं को वो सिरे से नकारती हुई, सिरे से इस व्यवस्था का विरोध करती हुई आगे बढ़ती चली जाती है। इसी तरह से मीरा ने लोक रूढ़ियों का और लोक रीतियों का विरोध किया। लोक में जो रूढ़ियां प्रचलित हो गई थी, लोक की जो रीतियां थी जो समाज की प्रगति में बाधक थी, जो मनुष्य के मनुष्यत्व में बाधक थी, उन सब का मीरा विरोध करती है। उनके प्रति उनकी विद्रोह का भाव जागृत होता है। जैसे सती प्रथा का। अब जब मीरा का विवाह हुआ और उनके पति की कुछ ही समय बाद मृत्यु हो गई, तो कल्पना कीजिए उस सम, उस समय की क्या स्थिति रही होगी। जब किसी ने आकर के उनको बताया होगा कि तुम्हारे पति की मृत्यु हो गई है, किसी ने उसका चूड़ा उतार दिया, किसी ने उसकी मांग का सिंदूर पोंछ दिया, किसी ने उसे काले कपड़े धारण करने के लिए कह दिया गया, तो मीरा की उस समय की कैसी स्थिति रही होगी। और मीरा उन सब का विरोध करती है, सती प्रथा का विरोध करती है, क्योंकि पति की मृत्यु के बाद विधवा का जीवन बड़ा ही कष्टमय, बड़ा ही यातनापूर्ण हो जाता है। पर मीरा विधवा होने के बाद सती नहीं होती है। वह ये स्वीकार ही नहीं करती है कि उसके पति की मृत्यु हो चुकी है, क्योंकि लौकिक पति तो वह पति मानती ही नहीं है, वे तो अमर सुहाग मानती है। उसने तो भगवान के साथ स्वप्न में ही विवाह कर लिया है, वे स्वप्न में उनसे परिणय संबंध स्थापित कर लिया है। और साफ स्पष्ट शब्दों में वो क्या कह देती है, भजन करस्या सती न होस्या मन मोयो घण नामी, कि मैं सती नहीं होंगी। कि समाज की ये जो गलत प्रथा है, स्त्री के जीवित जीते रह जीते जी उसको मार देना, उसका प्राण हरण कर लेना, ये इस प्रथा का मीरा विरोध करती है। और वो क्या कहती है, भजन करस्या, मैं भजन करूंगी परंतु सती ना होस्या, मैं सती नहीं होंगी। इसी तरह से पर्दा प्रथा प्रथा का विरोध करती है, पर्दे में नहीं रहती है। जब पति की मृत्यु हो गई और वो एकांत में अपने महल में रहते हुए भक्ति करती रहती, भगवान का भजन करती रहती, तो राणा को कोई विरोध ना होता। परंतु मीरा भक्ति को समाज के बीच में ले जा रही है। मीरा की भक्ति एकोन्मुखी नहीं है, वो लोकोन्मुखी है। वो समाज के बीच में जाती है और जो अपनी अनुभूति है उसको समाज के साथ शेयर करती है। साधु संतों के बीच बैठ करके उस शास्त्रों की चर्चा करती है, उनके बीच बैठ करके भजन गाती है, कीर्तन करती है। तो इस तरह से वे पर्दा प्रथा का विरोध करती हैं। वैधव्य सूचक काले वस्त्रों का विरोध करती हैं, क्योंकि जो विधवा स्त्री है उसको काले वस्त्र धारण करने के लिए बाध्य किया जाता है, परंतु मीरा भगवा वस्त्र धारण करती है, भक्ति के वस्त्र धारण करती हैं, माथे पर तिलक लगाती हैं, गले में माला धारण करती हैं, तो हाथों में गले में माला आदि धारण करती हैं। तो इस तरह से मीरा वैधव्य सूचक काले वस्त्रों का भी धारण नहीं करती, उनका भी विरोध करती है। इसी तरह से मीरा जो है उनके विरह की कातरता और नारी की परवशता के प्रति भी विद्रोह का भाव दिखाई देता है। नारी की परवशता, वैधव्य जीवन की क्रूर वास्तविकता, और जो उनके इस पद में स्पष्ट दिखाई देती है, फारूंगी चीर गल कंथा, रहूँगी बैरागण होई री, चूरियाँ फोरूं मांग बखेरूं, कजरा मैं डारूं धोई री। कि वे भगवे वस्त्र धारण कर लेती है। देखिए, एक और जीवन का यथार्थ है वैधव्य जीवन, विधवा का जीवन, जहाँ समाज की क्रूर रीतियाँ, समाज की रूढ़ियाँ उसके मार्ग में बाधक बनी हुई है। और दूसरी ओर मीरा के जीवन की एक आदर्श कल्पना है अमर सुहाग की, जहाँ उसका पति भगवान स्वयं है, जहाँ कृष्ण उनके पति हैं, अलौकिक पति हैं और उनका सुहाग अमर है। तो इस तरह से मीरा की जो आध्यात्मिक विरह है उसका आधार कल्पना और वास्तविकता, आदर्श और यथार्थ, उनके मध्य संघर्ष और उसका विरोध ये दिखाई देता है। और मीरा उस यथार्थ, उस वास्तविकता के प्रति अपना विरोध, अपना असहमति जाहिर करते हुए, अपनी असहमति दिखाते हुए आध्यात्म के पथ को स्वीकार करती है और सभी रूढ़ियों को, सभी बंधनों को तोड़ती हुई आगे बढ़ती है। और इस तरह से मीरा स्वतंत्रता की पक्षधर है। मीरा ने स्वतंत्रता को सर्वोपरि मूल्य माना और स्त्री स्वतंत्रता के विरोध में खड़े सभी सिद्धांतों को गहरी चुनौती दी। वस्तुतः मीरा का काव्य प्रतिबंधों के साय में जीवन जीने वाली मनुष्यता के अधिकार से वंचित स्त्री जाति की मुक्ति का घोषणा पत्र है, जिसमें स्वतंत्रता, समता, न्याय, सम्मान, स्वाभिमान और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए गहरी बेचैनी और छटपटाहट मौजूद है। और उसके लिए वो स्पष्ट कह देती है, राणा माने या बदनामी लागे मीठी, कोई निंदो कोई बिंदो, मैं चलूंगी चाल अपूठी। कि इस मार्ग पर चलते हुए को भले ही कोई मेरी निंदा करे या मेरी कोई प्रशंसा करे, पर मैं तो इस अपूठी चाल पर, इस अनूठी चाल पर ही चलूंगी और इस चाल पर चलते हुए मुझे किसी भी मर्यादा, कोई कुलकानी, कोई राजसत्ता का, कोई कुटुंब की मर्यादा, उसका अगर मेरे बाधक बनते हैं, मेरे रास्ते में आते हैं, तो मैं उन सबको नकारते हुए, स्त्री स्वतंत्रता के पक्षधर होते हुए अध्यात्म के मार्ग पर आगे बढ़ूंगी। तो इस तरह से मित्रों, हमने Meera ke Kavya mein Vidroh ke Swar को जानने का प्रयास किया। धन्यवाद। मित्रों, जैसे कि अभी हमने पिछले व्याख्यान में Meera ke Kavya mein Vidroh ke Swar पर चर्चा की, अब हम Meera का जो काव्य है वो गीति काव्य की कसौटी पर कितना खरा उतरता है उस पर चर्चा करेंगे। कि Meera ने स्फुट पदों की रचना की, उनके हम देखते हैं सभी पद जो है वो मुक्तक रूप में है। काव्य मूल रूप से दो भागों में बांटा जाता है, एक प्रबंध के रूप में और एक मुक्तक रूप में। और मुक्तक काव्य जो है उसी में ही प्रगीत, गीति काव्य जिसको लिरिक भी कहा जाता है अंग्रेजी में, वे कहलाता है। अब हम सबसे पहले देखेंगे कि गीति काव्य कहते किसे हैं, गीति काव्य से क्या अभिप्राय है, गीति काव्य की क्या परिभाषा है। तो गीति काव्य मानवीय अनुभूतियों का चिर संचित कोश है और उसकी परंपरा विश्वव्यापी है।
आदिम युग से लेकर आज तक मनुष्य की ज्ञानात्मक और भावात्मक उपलब्धियाँ स्वर संगीत से युक्त गेय पदों के रूप में समस्त सभ्य और असभ्य जातियों में व्यक्त होती रही हैं। गीति काव्य प्रधानतः आत्म तत्व से युक्त संगीतात्मक भाव प्रधान मुक्तक है, जिसमें कवि के मनोवेगों का सहज अनु अभिव्यंजन होता है। तो इस परिभाषा में हम देखते हैं कि मूल रूप से गीति काव्य में कवि की आत्माभिव्यंजना होती है, कवि की आत्मा अभिव्यक्ति होती है, कवि के जो मनोवेग है उनका सहज अभिव्यंजन होता है और ये अभिव्यंजन भाव प्रधान होता है, उसमें संगीतात्मकता होती है और वह मुक्तक रूप में होता है। तो इस तरह से, और ये परंपरा हम देखते हैं सभ्य जातियों में और असभ्य जातियों में, गीतों के रूप में, लोक गीतों के रूप में हमें वैदिक काल से ही दिखाई देती है। ऋग वैदिक काल से ही हमें गीति तत्व, गीति काव्य की रचना दिखाई देती है। पूरा हमारे जो वेद है वो गेय रूप में है, गेय शैली में है। फिर आगे संस्कृत में हम देखते हैं, कालिदास का मेघदूत है या जयदेव का गीत गोविंद है, या आगे हम विद्यापति की पदावली देखते हैं, आदिकाल में रासो काव्य आदि देखते हैं। तो ये सभी काव्य गीति काव्य की श्रेणी में आते हैं। अब गीति काव्य की परिभाषा को लेकर के Hindi में कवियों ने, विद्वानों ने, समालोचकों ने, कोशकारों ने अनेक प्रकार से उसे परिभाषित करने का प्रयास किया। केवल Hindi के ही नहीं, पाश्चात्य विद्वानों ने भी इस क्षेत्र में अपने विचार सामने रखे। तो Meera ke Kavya में गीति तत्व को दे, गीति काव्य के तत्वों को देखने से पहले हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि Hindi के कवियों ने, Hindi के समालोचकों ने या कोशकारों ने गीति काव्य को किस रूप में परिभाषित किया है। महादेवी वर्मा जो Hindi की प्रमुख कवित्री रही हैं, जिन्होंने स्वयं अनेक गीतों की रचना की है, उन्होंने गीति काव्य के विषय में कहा है कि सुख दुख की भावावेशमयी अवस्था विशेष का गिने चुने शब्दों में स्वर साधना के उपयुक्त चित्रण कर देना ही गीत है।
तो इस तरह से मीरा सॉरी महादेवी वर्मा गीत के लिए आवश्यक मानती हैं सुख और दुख दोनों की भावावेशमयी अवस्था। कवि के जो भाव हैं वे सुखद भी हो सकते हैं और वो दुख से भरे हुए भी हो सकते हैं। तो जैसे पंत कहते हैं, वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान। तो आह जो दुख है उससे गान निकला। या जैसे क्रौंच युगल को देख करके वाल्मीकि के मुख से अचानक जो श्लोक निकलता है, माँ निषाद प्रतिष्ठाम त्वम गमा शाश्वती समा यत क्रौंच मिथुनाद एकम अवधि काम मोहितम। तो इस तरह से जब कवि के हृदय के भीतर एक ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है, एक करुणा का भाव जागृत होता है और वे भाव इतना अधिक उद्वेलित हो उठता है कि वे कविता गीत के रूप में, कविता के रूप में प्रकट हो जाता है। तो वे उस अवस्था विशेष, अब ये अवस्था विशेष सुख की भी हो सकती है, उल्लास की हो सकती है और दुख की अवस्था भी हो सकती है, उद्वेग की अवस्था भी हो सकती है। तो इन दोनों प्रकार की अवस्था विशेष का गिने चुने शब्दों में, क्योंकि गीति काव्य में विस्तार नहीं है, वहाँ संक्षिप्ति है, तो कम शब्दों में, गिने चुने शब्दों में और स्वर साधना के उपयुक्त, अर्थात गीति काव्य में गेयता प्रमुख है, संगीत तत्व प्रमुख है, तो संगीतात्मकता होनी चाहिए, तो उसको अभिव्यक्त कर देना, उसको चित्रित कर देना ही गीत है। इसी तरह से Hindi साहित्य कोश में कोशकार ने जो गीति काव्य की परिभाषा दी है, उनके अनुसार कवि की वैयक्तिक भावधारा और अनुभूति को उनके अनुरूप लयात्मक अभिव्यक्ति देने के विधान को गीति काव्य कहते हैं। कवि की वैयक्तिक भावधारा, ये वैयक्तिक भावधारा ही उसकी आत्मानुभूति है। ये वैयक्तिक भावधारा उसका अपने निजी अनुभव है, अपनी उसकी अनुभूति है और उसके अनुरूप ही वे उसको लयात्मक अभिव्यक्ति प्रदान करता है, उसको एक संगीत में, ताल में, लय में बद्ध करता है और इसी विधान को गीति काव्य कहते हैं। गीति काव्य में मानवीय वृत्तियाँ अपनी सहज स्थिति में अभिव्यक्त होती है, अतः उसमें आंतरिक सौंदर्य गठन और अंतर्वेग की तरलता रहती है।
आंतरिक सौंदर्य गठन। गीति काव्य का जो मूल तत्व है उसमें जो भाव वेग है, जो आंतरिक वेग है, वो इतनी उसमें स्निग्धता, इतनी तरलता रहती है कि उसको पढ़ करके, उसको सुन करके जो पाठक है वे भी अभिभूत हो जाता है, पाठक भी उस भावातिरेक में आ जाता है। तो इसलिए उसमें एक अंतर्वेग की तरलता रहती है। इसी तरह से बाबू श्याम सुंदर दास ने गीति काव्य को परिभाषित करते हुए कहा, गीति काव्य में कवि अपनी अंतरात्मा में प्रवेश करता है और बाह्य जगत को अपने अंतःकरण में ले जाकर उसे अपने भावों से रंजित करता है। आत्माभिव्यंजना संबंधी कविता गीति काव्य में ही छोटे बड़े पदों में मधुर भावनापन, आत्मनिवेदन से युक्त स्वाभाविक भी जान पड़ती है। उसमें शब्द की साधना के साथ साथ स्वर संगीत की भी साधना होती है। भावना सुकोमल होती है और एक एक पद में पूर्ण होकर समाप्त हो जाती है। तो श्याम सुंदर दास भी गीति काव्य को परिभाषित करते हुए कवि की आत्मानुभूति को, कवि की जो अभिव्यक्ति है उसे उनकी अंतरात्मा की आवाज़ कहते हैं कि वो अपने अंतरात्मा में प्रवेश करता है और बाह्य जगत को अपने अंतःकरण के भीतर ले जाता है और फिर उसको अपने भावों से रंजित कर देता है, अपने भावों से युक्त कर देता है। और आत्माभिव्यंजना संबंधी कविता गीति काव्य में किस रूप में आती है? छोटे बड़े पदों में। पद छोटा भी हो सकता है और कुछ आकार में बड़ा भी हो सकता है। और मधुर भावापन, मधुर भावों से युक्त आत्मनिवेदन के रूप में प्रस्तुत होती है। तो इस तरह से मित्रों हम देखते हैं कि Hindi में चाहे महादेवी वर्मा है या बाबू श्याम सुंदर दास है या कोशकार हैं या अन्य समालोचक हैं, मूलतः उन्होंने गीति काव्य को कवि की आत्माभिव्यक्ति से जुड़ा हुआ माना है। उनको कवि आत्माभिव्यक्ति के साथ साथ उसमें गेयता, संगीतात्मकता का को अनिवार्य गुण माना है। तो Hindi के विद्वानों, कवियों के अतिरिक्त पाश्चात्य विद्वानों ने भी लिरिक को जिस तरह से परिभाषित किया है, थोड़ा सा हम उनको भी देख लेते हैं। पाश्चात्य विद्वानों में पाश्चात्य कवि हुए शैली, प्रसिद्ध कवि हैं, और वे क्या कहते हैं, our sweetest songs are those who tell the saddest thoughts.
तो वे भी सैडेस्ट थॉट्स जो मीरा, महादेवी वर्मा सुख दुख की अनुभूति की बात करती हैं, वही बात शैली भी कहते हैं। इसी तरह से हीगल भी कहते हैं the lyric has the function of revealing in terms of pure art the secret of inner life, its hopes, its fantastic joys, its sorrows, its delirium. तो इस तरह से जो अंतरात्मा में प्रवेश करके बाह्य जगत को अंतरात्मा से जोड़ करके और भावों को रंजित करने की बात श्याम सुंदर दास ने कही, लगभग वही बात हीगल भी कह रहे हैं। In a secret of inner life, अंतरात्मा की बात करते हैं और जो हमारे होप्स हैं, जो हमारे जॉयज हैं, जो हमारे सॉरोज हैं, जो हमारे प्रलाप हैं, डेलीरम डेलीरियम है, उन सब की अभिव्यक्ति लिरिक में होती है। इसी तरह से हडसन कहते हैं there is the poetry in which the poet goes into himself and finds the inspiration and his subjector in his own experience, thoughts and feelings. तो जो कवि की अनुभूति है, जो उसने कवि ने अपने मन के भावों को गीति के रूप में प्रस्तुत किया और वही भाव पाठक के, दर्शक के, श्रोता के भाव बन जाते हैं। वे उसके अपनी अनुभूति, उसके अपने विचार, उसके अपने अनुभव बन जाते हैं। तो ये एक साधारणीकरण की स्थिति हो जाती है। तो इस तरह से मित्रों, भारतीय और पाश्चात्य दोनों दृष्टियों से हमने गीति काव्य की परिभाषाएँ देखी। उसके आधार पर जो गीति काव्य के मूल तत्व हैं उनको हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। गीति काव्य के मूल तत्व हैं आत्माभिव्यंजना या वैयक्तिकता, दूसरा है भावातिरेकता या भावान्विति, मार्मिकता, संक्षिप्तता, संगीतात्मकता, सरसता उसमें आ जाती है, प्रभाव उत्पादकता और व्यापकता। अब इन गीति काव्य के तत्वों को हम देखेंगे कि Meera ke Kavya में, Meera के पदों में हमें किस रूप में दिखाई देते हैं। तो गीति काव्य की कसौटी पर अब हम Meera के पदों को परखने का, उनका मूल्यांकन करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं हम आत्माभिव्यंजना, आत्माभिव्यक्ति।
मीरा का काव्य उनकी अपनी अनुभूतियों पर ही आधारित है। वे उनका स्वयं का भोगा हुआ यथार्थ है, आरोपित यथार्थ नहीं है। मध्यकाल में जो पुरुष भक्त है, चाहे वे सूरदास हैं, चाहे वे तुलसीदास हैं या नंददास हैं या कुंभनदास हैं या अन्य भक्त कवि हुए हैं, उनमें उन्होंने अपने ऊपर गोपी भाव को या राधा भाव को आरोपित किया है, परंतु मीरा का जो भाव है वो उनका स्वयं का भोगा हुआ भाव है। वे उनकी अनुभूति स्व स्वानुभूति है और ये अनुभूति आरोपित अनुभूति नहीं है। और मीरा ने भक्ति के क्षेत्र में जो अनुभव किया और अपने व्यक्तिगत जीवन में अनेक संघर्षों के रूप में जो भोगा, वे दोनों ही उनके काव्य में हमें दिख, दिखाई देते हैं। उनके काव्य में एक और भाव जगत है जो भक्ति प्रेरित है और दूसरी ओर काव्य जगत लोक का जगत है, लोक की यातनाएं, लोक की पीड़ाएं हैं। तो उनके काव्य में मीरा के पदों में हमें उनकी जो आत्माभिव्यक्ति है वो दो प्रकार की दिखाई देती है। एक अनुरागमयी दिखाई देती है और दूसरी विषादमयी, दुखमयी दिखाई देती है। और इसी तरह से अनुभूति, जो अनुरागमयी अनुभूति है, जब कृष्ण के संयोग पक्ष का, कृष्ण के मिलन के दृश्यों का वो वर्णन करती हैं, तो वह वहाँ उनकी अनुभूति अनुरागमयी है। और जब वे कृष्ण की विरह का वर्णन करती हैं, कृष्ण से वियोग का वर्णन करती हैं, उनके मिलन के प्रति आतुरता, जहाँ वो बेचैनी दिखाई देती है, जहाँ वो छटपटाहट दिखाई देती है, वहाँ विषादमयी है। और इस तरह से इनकी आत्माभिव्यक्ति मीरा की हमें दो प्रकार से दिखाई देती है। इस अब मीरा की जो अनुभूति है और जो उनके काव्य में अभिव्यक्ति है, इन दोनों में हमें एक रूपता दिखाई देती है कि जो अनुभव कर रही हैं उसको उसी रूप में वो अभिव्यक्त कर रही हैं। तो उसका परिणाम ये होता है कि मीरा की जो अनुभूति है, उसकी जो सुख अनुभूति है या उसकी दुख की अनुभूति है, वे मात्र मीरा की न रह करके उसका साधारणीकरण हो जाता है। और वह अभिव्यक्ति, वह सुख की अनुभूति या वह दुख की अनुभूति पाठक को अपनी अनुभूति प्रतीत होने लगती है। पाठक उससे पूर्णतया तादात्म्य स्थापित कर लेता है।
और मीरा के सुख में, मीरा के उल्लास में, आनंद में वह आनंदित अनुभव करता है। जब मीरा कृष्ण के दर्शनों की, उसके संयोग का वर्णन करती है तो पाठक उनके साथ साथ उसी अनुभूति में डूबने उतराने लगता है। और जब मीरा विरह का वर्णन करती है तो पाठक भी उसी विरह से, उसी वियोग की तड़पन से, उसी छटपटाहट से गुजरने लगता है। तो इस तरह से Meera ke Kavya में, Meera के गीति Kavya में अनुभूति और अभिव्यक्ति इनकी एक रूपता दिखाई देती है। तो इस तरह से Meera की जो आत्मा अभिव्यक्ति है वो साधारणीकरण के स्तर पर पहुंचकर पाठकों के साथ एक तादाद में स्थापित कर लेती है। इसी तरह से गीति काव्य की दूसरा विशेषता है भावातिरेकता या भावान्विति। Meera का काव्य बौद्धिकता अथवा उपदेशात्मकता से रहित है। मीरा कोई ज्ञान की चर्चा नहीं करती हैं, कोई समाज को उपदेश नहीं दे रही हैं। वो कबीर की भांति या अन्य संतों की भांति उपदेश नहीं देती हैं, वो ज्ञान की चर्चा नहीं करती हैं या समाज को चेतावनी देने की बात नहीं करती हैं। जैसे संतों आई ज्ञान की आंधी रे कहते हैं, या सुनो भाई संतों, सुनो भाई साधो करके कबीर संबोधित करते हैं। वो पांडों को भी, मुल्लाओं को भी प्रबोधित करते हैं, चेतावनी देते हैं। मीरा में वैसा स्वरूप हमें दिखाई नहीं देता। Meera का काव्य आत्म प्रबोधन से युक्त है। वो जो उसके अपने भीतर है वो प्रकट हो रहा है। Meera का अपना प्रेम, Meera का अपना विरह, अपना भक्ति भाव, अपना दुख, वो उनका अभिव्यक्त होता है। और इसके साथ साथ Meera के पदों में हम एक और बात विशेष रूप से देखते हैं कि उनके पदों में, पूरे पद में एक ही भाव रहता है। जो भाव पहली पंक्ति में आया, जिसको टेक की पंक्ति ये कहा जाता है, जो केंद्रीय भाव है, वही भाव पूरे पदों में, पूरे पद में दिखाई देता है। जैसे नैना बाण पड़ी वाला पद है, तो कृष्ण के सौंदर्य का जब वह वर्णन करती है तो वो पूरे चरण, जो बाकी शेष चरण है, वे उसी सौंदर्य का ही वर्णन में करने में लगे रहते हैं। तो एक पद में आरंभ से लेकर अंत तक एक ही भाव की अन्विति रहती है, एक ही भाव रहता है। जो पहली पंक्ति में भाव है, आगे की पंक्तियों में उसी भाव की पुष्टि की जाती है, उसी भाव का पोषण किया जाता है। और इसी तरह से Meera ke Kavya पदों में हमें भावातिरेकता और भावान्विति दिखाई देती है। Meera के पद अधिकांशतः छोटे ही हैं, पांच या छह चरण वाले ही हैं। कुछ पद बड़े हैं जिनमें कहीं-कहीं हमें भावों का बिखराव या अव्यवस्था दिखाई देती है, परंतु वे नहीं के बराबर हैं। मीरा के जो अधिकांश पद हैं उनमें एक ही भाव जो प्रारंभ हुआ है उसी की पूरे पद में हमें अन्विति, उसकी पुष्टि दिखाई देती है। इसी तरह से गीति काव्य की एक अन्य विशेषता या एक अन्य तत्व हम कहें, वे है मार्मिकता। अनुभूतियों की सत्यता, मनोवेगों का ज्वार और भावों की तल्लीनता, ये मीरा के गीति काव्य की विशेषता है, जिसके कारण मीरा के पद मार्मिक बन गए हैं। मीरा अपनी जब अनुभूति की बात करती है, वो जब अपने पदों में जो भी बात वो कहती है उसमें उनकी सच्चाई, उनकी सत्यता दिखाई देती है। और जो मनोवेग है, मन में जो भी भाव जागृत हुआ है और वे इतना अतिरेक हो गया, उसका ज्वार सा उठ गया है और भावों की तल्लीनता ऐसी दिखाई देती है कि पाठक उसके साथ पूरी तरह से तल्लीन हो जाता है। मीरा के हृदय की भावुकता, उसकी वेदना और कल्पना, इनका एक इतना सुंदर समायोजन उनके पदों में मिलता है और ये इसके लिए मीरा को कोई प्रयत्न नहीं करना पड़ा, ये अयत्न साधित है। और उनके काव्य में उनके हृदय की भावना, भावुकता, हृदय की वेदना एक सहज रूप में, एक स्वाभाविक नैसर्गिक रूप में अभिव्यक्त हुई है। कहीं भी उसमें कृत्रिमता का लेश मात्र भी दिखाई नहीं देता। और मीरा ने अपने प्राणों की अनुभूति का जो एक मर्मस्पर्शी प्रभाव था वो अपने पदों में प्रस्तुत किया है। और यही कारण है कि मीरा के पदों का प्रभाव आज 500 साल बाद भी उतना ही दिखाई देता है। तो मीरा के पद, पदों में जो गीति काव्य की विशेषता मार्मिकता है, वे हमें हर पद में दिखाई देती है। इसी तरह से गीति काव्य की एक अन्य विशेषता है संक्षिप्तता। संक्षिप्तता। अब गीति काव्य में स्फुट भावों का अभिव्यंजन होता है। एक छोटा सा भाव, एक कोई भाव फुटकर रूप में, स्फुट रूप में हृदय में अभि आया, उसका अतिरेक हुआ और उसको अभिव्यंजना, उसकी अभिव्यंजना, उसकी अभिव्यक्ति कवि ने कर दी। अब ये स्फुट भाव व्यंजना के कारण मीरा का प्रत्येक पद सरस बन पड़ा है। प्रत्येक पद गेयता से युक्त है, उसमें संगीतात्मकता है और भाव से परिपूर्ण है। भाव की विशेष महत्ता है। पद छोटे हैं, सरस हैं, संगीतात्मक है और भावपूर्ण है।
संक्षिप्तता में मीरा के विशाल हृदय की गंभीर भावुकता कूट कूट कर भरी हुई हमें दिखाई देती है। उनका एक एक पद एक एक भाव से भरा हुआ है और अधिकांश पद हम देखते हैं पांच या छह चरण वाले पद हैं। कुछ गीत हैं जो थोड़े लंबे हैं, परंतु उन पद, वे पद भी जैसे विरह का वर्णन करते हुए मीरा जब कोई पद करती है तो वो लंबा पद हो जाता है। वो विशेष रूप से उसके चरण आठ या दस बारह चरण तक पहुंच जाता है। पर अधिकांशता मीरा के पद संक्षिप्त पद है, छोटे-छोटे पद है और जिनमें भावों की अतिरेकता है। गीति काव्य नाम से जैसे स्पष्ट है, उसमें गीति, गेयता होना अनिवार्य है, गेयता का तत्व होना चाहिए। तो संगीतात्मकता गीति काव्य की एक मूल विशेषता मानी जाती है। और मीरा ने छंद विधान की अपेक्षा राग पर अधिक बल दिया है। छंद की दृष्टि से, काव्य शास्त्र की दृष्टि से अगर हम मीरा के पदों का मूल्यांकन करने लगेंगे तो हम मीरा के पदों के साथ न्याय नहीं कर पाएंगे, वहाँ हमें निराशा ही प्रतीत होगी, क्योंकि मीरा ने छंद विधान की दृष्टि से पदों की रचना की ही नहीं है। मीरा के पद विभिन्न राग रागिनियों में बंधे हुए हैं और उनमें स्वर, ताल, लय और गति, इन उपादानों का विशेष ध्यान रखा गया है। मीरा के पद में एक विशेष लय दिखाई देती है, एक विशेष गति, एक विशेष प्रवाह दिखाई देता है और मीरा के पद इन राग रागिनियों आदि विभिन्न उपादानों से युक्त है। और ये जो मीरा के पद है ये भजन के रूप में, कीर्तन शैली के रूप में प्रचलित है। हम देखते हैं कि पूरा जो कृष्ण भक्ति काव्य है वो कीर्तन शैली में, भजन शैली में मिलता है। सूर के पद भी, क्योंकि जितने अष्टछाप के कवि हैं वे सब मंदिर में बैठ करके भगवान की मूर्ति के समक्ष गाया करते थे, कीर्तन किया करते थे और ताल के साथ कोई मीरा भी एक तारा बजाते हुए ताल दे करके अपने मस्ती में आकर के पद को गाया करती थी। तो मीरा के पद इस तरह से कीर्तन की गेयता की विशेषता से युक्त हैं। और मीरा शास्त्रबद्ध नहीं, शास्त्र सिद्ध कवित्री थी। शास्त्रों के पीछे बंधी हुई नहीं थी, शास्त्रों से बद्ध नहीं थी। वे शास्त्रों का अनुकरण नहीं करती, शास्त्रों को उन्होंने सिद्ध किया हुआ था। और मीरा के पदों की जो पदावली है, जो भाषा है, वो कोमलकांत पदावली है, सरस है, हृदयग्राही है, हृदय को छू लेने वाली है, हृदय के भीतर तक प्रवेश कर जाने वाली है। मीरा ने मूलतः राजस्थानी भाषा का प्रयोग किया है, क्योंकि उनका जन्म ही राजस्थान में हुआ है, अधिकांश जीवन उनका राजस्थान में ही बीता, तो उनकी मूल भाषा राजस्थानी है। वो वृंदावन भी गई, ब्रजभूमि में भी रही, उसके पश्चात वे गुजरात द्वारका में भी जा कर के रही हैं, तो उनकी भाषा में, उनके पदों में राजस्थानी के अतिरिक्त ब्रज भाषा, गुजराती भी देख, देखने को मिलती है, साथ ही पंजाबी के, भोजपुरी के और पूर्वी के शब्द भी मिलते हैं। तो इस तरह से मीरा की भाषा मूलतः राजस्थानी है, परंतु उसमें ब्रज का, गुजराती का, पूर्वी का, पंजाबी आदि भाषाओं के शब्दों का भी मिश्रण मिलता है। तो और मीरा के पदों की एक अन्य जो हम विशेषता कहते हैं वे है प्रभावोत्पादकता। कि मीरा के जो पद हैं वो भक्त की दृष्टि से देखा जाए, किसी कवि की दृष्टि से देखा जाए, गायक संगीतज्ञ की दृष्टि से जाए देखा जाए, या कोई विरक्त संन्यासी उनको गा रहा है, या कोई गृहस्थ सुन रहा है, सब पर विशेष रूप से प्रभाव डालने वाले हैं, वे सबके लिए प्रभावशाली हैं। आज भी हम देखते हैं कि उनके पदों को उतनी ही सरसता से गाया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। और मीरा के पद व्यापक है, क्योंकि मीरा किसी संप्रदाय विशेष से बंधी हुई नहीं थी, संप्रदाय निरपेक्ष थी, इसलिए इनके पदों का विश्वव्यापी प्रभाव रहा है। तो मित्रों, इस प्रकार हमने गीति काव्य की कसौटी पर मीरा के पदों की समीक्षा की, उस पर चर्चा की। धन्यवाद।
और हम धन्यवाद देना चाहते हैं Dr. Vineeta Kumari का, जिनके माध्यम से आज हमें मीरा पर एक बार फिर से विशेष व्याख्यान आयोजित करने का मौका मिला। मित्रों, हम जल्द फिर मिलेंगे और एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार विनीता जी।
नमस्कार गीतिका।